और मेरे बच्चों, क्या हाल चाल? आज हम एलिमिनेशन मेथड से लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करना सीखेंगे। क्या करेंगे? एलिमिनेशन मेथड से लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करना सीखेंगे। ठीक है, इससे पहले हमने डिस्प्लेसमेंट मेथड से सीखा था और मैंने बताया था कि linear equations which contains two variables, इनको सॉल्व करने के कितने तरीके हैं? चार। एक हमने पिछले लेक्चर में सीखा जिसको हम बोलते थे डिस्प्लेसमेंट मेथड, यानी कि विस्ताप, विस्थापन मेथड, मेथड विधि। आज हम करेंगे एलिमिनेशन मेथड, इसको हिंदी में कहते हैं विलोपन विधि। कौन सी विधि? विलोपन विधि। तो विलोपन विधि से हम लीनियर इक्वेशन को, यानी कि रेखीय समीकरण को सॉल्व करेंगे, यानी x और y की वैल्यू निकालेंगे। तो देखो, जैसे यहाँ पर हमें ए, ये मैंने एग्जाम्पल लिया है, ये NCERT का जो एक्सरसाइज है 3.4, उसका क्वेश्चन नंबर 1 का तीसरा पार्ट लिया मैंने, और इसको सॉल्व करेंगे हम कौन से मेथड से? एलिमिनेशन मेथड से, यानी कि विलोपन विधि से। तो विलोपन विधि में देखो होता क्या है, जैसे अगर देखो इक्वेशन नंबर ये है एक, ऊपर वाली मान लो एक मान लो, नीचे वाली इक्वेशन को दो मान लो। तो सबसे पहला काम हमारा, इक्वेशन किसी भी तरीके से लिखा हुआ है, पहले उसको हम इस तरीके से लिखेंगे जैसे मैंने बताया। तो पहला क्या था, three x minus five y minus four equals to zero, ये तो बिल्कुल सही लिखा हुआ है। दूसरी इक्वेशन को भी हम इसी तरीके से लिखेंगे, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, y को भी इधर ले जाएँगे और सेवन को भी इधर ले जाएँगे। तो नाइन एक्स तो वहाँ पहले से ही पड़ा हुआ है, टू वाई इधर आके माइनस टू वाई हो जाएगा, हो जाएगा ना, और सेवन इधर आके माइनस सेवन हो जाएगा। इसको इस तरीके से लिख लेंगे हम। समझ में आ गया? अब क्या करना है देखो, अब हमें यह करना है कि दो इक्वेशन, मतलब दोनों इक्वेशन चाहे किसी तरीके से भी लिखा हुआ हो, उसको हम इस तरीके से इसको लिखेंगे। तो दूसरे वाले को मैंने इस तरीके से लिख दिया। अब दोनों को मैं एक साथ पहले लिखता हूं। तो पहली इक्वेशन थी three x minus five y minus four equals to zero, और दूसरी इक्वेशन थी nine x minus two y minus seven equals to zero. अब क्या करेंगे, अब हम ये करेंगे कि देखो जैसे पहली इक्वेशन है और दूसरी इक्वेशन है, तो पहली और दूसरी इक्वेशन में अगर ध्यान से देखो तो पहली में x के साथ क्या है, तीन है, y के साथ क्या है, पाँच है, दूसरी में नौ है x के साथ और y के साथ माइनस टू है। तो हम क्या करते हैं, एलिमिनेशन मेथड में किसी भी एक वेरिएबल चाहे x या y का जो के साथ जो कांस्टेंट है, जैसे मान लो x के साथ कांस्टेंट क्या है पहली वाले में तीन, दूसरी वाले में क्या है नौ, y के साथ क्या है पहले वाले में कांस्टेंट माइनस फाइव, दूसरे वाले में क्या है माइनस टू। तो हम दोनों इक्वेशन को देखेंगे और किसी एक वेरिएबल के जो कांस्टेंट है उनको बराबर करेंगे, बराबर करेंगे कैसे? पूरी इक्वेशन को एक खास नंबर से मल्टीप्लाई करके, और वो कौन सा नंबर होगा वो जो हम क्वेश्चन देखेंगे तभी पता लगेगा। तो सबसे पहले हमें यह डिसाइड करना है कि किसके कांस्टेंट को हम इक्वल करना चाहते हैं। तो जैसे मान लो मैं यहां पर x के जो कांस्टेंट्स है उसको बराबर करना चाहता हूं, लेकिन यहां बराबर नहीं है। पहले वाले में है x के साथ तीन है, दूसरे वाले में x के साथ नौ है। तो मैं क्या करूं कि x के जो कांस्टेंट्स हैं, x के साथ जो कांस्टेंट जुड़ा हुआ है वो बराबर हो जाए। ठीक, तो एक तरीका तो यह है कि अगर मान लो तीन और नौ, तो अगर हम तीन का टेबल पढ़ते हैं तो थ्री थ्री ज़ा नाइन आ जाता है, यानी कि तीन को किसी तरीके से तीन से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो नौ आ जाएगा, है ना? समझ में आ गया? ये अब ज्यादा आसान है। तो क्या बताया मैंने, किसी एक वेरिएबल के कांस्टेंट को बराबर करना है, कैसे? एक खास नंबर से मल्टीप्लाई करके। और वो यहां पर हमें दिख गया कि जो पहला इक्वेशन है उसको अगर मैं तीन से मल्टीप्लाई कर दूं, फर्स्ट वाली इक्वेशन को, तो x का जो कांस्टेंट है वो बराबर आ जाएगा दोनों में। लेकिन एक चीज ध्यान रखना है, जब मल्टीप्लाई करेंगे किसी एक नंबर से तो x से अगर x, x वाले को करना है कि ये नहीं है खाली x वाले को ही करके छोड़ दो, पूरी इक्वेशन को एक वही नंबर से मल्टीप्लाई करना होता है। जैसे तराजू होता है ना, तोलते हैं, है ना, तो अगर तराजू के एक पलड़े में कोई सामान रखा तो दूसरे में भी उतना ही रखना पड़ेगा, तभी बराबर होगा वो। तो कहने का मतलब यह है कि जब हम एक वेरिएबल का जो कांस्टेंट उसको बराबर करेंगे तो खाली उसी को मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई करेंगे। तो क्या करें, देखो जो पहली इक्वेशन है उसको अगर मैं तीन से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या बन जाएगा इक्वेशन, देखो नाइन एक्स थ्री थ्री जा नाइन, माई पूरी इक्वेशन करेंगे, ध्यान रखना एक को नहीं पूरी को, किस नंबर से करेंगे वो जब क्वेश्चन देखेंगे तो पता लगेगा कि भाई कैसे इनके कांस्टेंट्स को हम बराबर कर सकते हैं। तो मुझे दिखा कि थ्री थ्री जा नाइन होता है, तो पहले वाले को अगर मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो नाइन आ जाएगा, तो कर रहा हूं मैं, तो three into five fifteen y minus twelve, four three जा twelve equals to zero, equation number मान लिया इसको तीन, और जो दूसरी वाली थी इसको एज इट इज छोड़ देते हैं, इसमें हमें कोई भी चीज़ की मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ी। इसमें हम एक और चीज़ कर सकते थे, चलो उसको दोबारा से मैंने चार ले लिया। अच्छा, अब इसको हम एक और चीज़ कर सकते थे, मान लो मुझे y के कांस्टेंट बराबर करने हैं, तो ना तो टू के टेबल में फाइव आता, ना फाइव के टेबल में टू आता, तो क्या करेंगे भाई? तो ऐसा है, ऐसा जब होता है कि जब हम दो नंबर, जैसे यहाँ पर y के साथ है फाइव, यहाँ y के साथ है टू, यानी कि माइनस टू, तो टू के टेबल में भी फाइव नहीं आता कि टू को टेबल को पढ़ो उतने टाइम्स कर दो तो फाइव आ जाएगा, ऐसे फाइव के टेबल में टू नहीं आता। तो क्या करेंगे, ऐसे में दोनों को अलग अलग नंबरों से मल्टीप्लाई करेंगे और ऐसे नंबरों से मल्टीप्लाई करेंगे कि दोनों में y का कांस्टेंट बराबर हो जाए। जैसे अगर मान लो ऊपर वाले को अगर मैं टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो यहां जाएगा माइनस टेन, नीचे वाले को कर दूं फाइव से तो नीचे आ जाएगा माइनस टेन, फिर दोबारा से आ जाएगा ना। तो यानी ऊपर वाले को अगर हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं, नीचे वाले को फाइव से करते हैं, तो y के कांस्टेंट बराबर हो जाएंगे। तो किसी एक को बराबर करना है हमें, किसको करना है वो जब क्वेश्चन पढ़ोगे जो आसान लगे उसको बराबर कर लेना। कैसे, मल्टीप्लाई तो करना है, तो या तो मल्टीप्लाई दोनों इक्वेशंस को हमें करना पड़ेगा अलग अलग नंबरों से, या एक ही नंबर से मल्टीप्लाई करें, कहीं कहीं काम चल सकता है, जैसे हमारा यहां चल गया काम, ठीक। तो दोनों में से किसी को भी हम बराबर कर सकते हैं, तो मैंने बराबर कर दिया। अब क्या करना है, अब लिखेंगे सब्ट्रैक्टिंग। अब ये जो स्टेप्स याद रखना, पहले हमने स्टेप में क्या करा, कांस्टेंट बराबर करिए, दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, अब घटाएंगे इनको, तो सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन फोर फ्रॉम थ्री, या थ्री में से भी फोर माइनस कर सकते हो, तो बाद में से पहले वाला माइनस कर दिया, बाद वाले में, पहले वाले में से बाद वाला माइनस कर दिया, ऐसे याद कर लो। तो क्या होगा देखो, nine x minus fifteen y minus twelve में क्या माइनस किया, nine x minus two y minus seven equals to zero, zero minus zero zero, चलो ये लिख दो ऐसे जीरो माइनस जीरो, है ना। अच्छा अब देखो क्या होगा, nine x minus fifteen y minus twelve, और यहाँ कितना हो जाएगा देखो, माइनस से पूरी की मल्टीप्लाई होगी, तो ये हो जाएगा माइनस नाइन एक्स, इस किस में होगी तो प्लस माइनस माइनस प्लस हो जाएगा टू वाई, और ये माइनस और ये माइनस सेवन प्लस सेवन हो जाएगा इक्वल्स टू जीरो। अब देखो क्या हो गया, ये देखो कट गया, जिसके कांस्टेंट बराबर थे वो कट गए, तो बचा क्या, माइनस पंद्रह वाई और minus two y plus two y, कितना बच गया, माइनस पंद्रह माइनस माइनस का पंद्रह प्लस का टू, तो करेंगे कितना जाएगा फिर ये माइनस थर्टीन वाई, ठीक, माइनस थर्टीन वाई आ गया, ठीक है। अच्छा उसके बाद क्या करेंगे, अब इक्वेशन देख लो एक बार, चेक कर लो इक्वेशन सही थी क्या। हम्म चलो तो ये हमारा आ गया देखो minus thirteen y, minus thirteen y और ये माइनस बारह और प्लस सात कितना हो गया, माइनस बारह प्लस सात हो गया हमारा कितना, हम्म, ये हो गया माइनस कितना सात पाँच फाइव इक्वल्स टू जीरो। तो इस तरीके से हमारी y की वैल्यू आ गई कितनी, y की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से देखो minus thirteen y equals to five, तो y equals to minus five by thirteen. तो ये हमारी y की वैल्यू आ गई, ये y की वैल्यू आ गई। तो इस तरीके से हमने क्या करा, y की वैल्यू निकाल दी। समझ में आ गया। अब क्या करेंगे देखो माइनस फाइव बाई थर्टीन, अब क्या करेंगे, जो y की वैल्यू आ गई किसी भी इक्वेशन में डाल दो, वन में टू में किसी में भी डाल दो, x की वैल्यू आ जाएगी। तो क्या करें, माइन देखो दूसरे में डाल देते हैं यार, तो किसी में भी डाल दो फर्स्ट सेकंड में, तो नाइन एक्स, नाइन एक्स, अगला क्या देखो nine x minus two y minus two और y आ गया हमारा minus five by thirteen, minus five by thirteen minus seven minus seven equals to zero. तो यह आ गया nine x plus ten by thirteen minus seven, देखो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये ये फाइव टू ज़ा टेन इक्वल्स टू ज़ीरो। अब क्या करेंगे, कांस्टेंट को एक तरफ, जिसमें वेरिएबल है उसको एक तरफ, तो इसको एक साथ रखो और इन दोनों को इधर ले जाओ, तो माइनस इधर आके प्लस सात हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा दस बाई तेरह। अब इसका एलसीएम ले लो, तो कितना जाएगा, इक्कीस वन और सात दो नौ, ये जाएगा ना, इक्कीस और सात, ठीक, माइनस टेन अपॉन थर्टीन, तो this will be eighty one by thirteen. ये आ गया हमारा कितना, ये आ गया हमारा नाइन एक्स, ठीक। तो एक्स आ गया eighteen, eighty one, eighty one by thirteen और नाइन आ जाएगा नीचे, नौ निमा नाइन नाइन जा एट्टी वन, तो एक्स आ गया हमारा नाइन बाई थर्टीन। तो ये देखो जी आ गई वैल्यू एक्स और वाई की। तो एक्स की वैल्यू थी माइनस फाइव बाई थर्टीन और वाई की वैल्यू आ गई नाइन बाई थर्टीन। तो कैसे किया हमने एलिमिनेशन मेथड से, सबसे पहले क्या करते हैं देखो इक्वेशन देखा, उसको पहले हमने इस फॉर्म में लिखा जैसे बताया आपको, एक्स और वाई को एक साथ ले जाएंगे तो nine x minus two y plus minus seven equals to zero. पहली वाली इक्वेशन बिल्कुल सही लिखी हुई है, यानी इक्वेशन को इस तरह लिखना है, a x plus b y plus, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म कहते हैं, इस फॉर्म में लिखना है। तो इस फॉर्म में इसको हमने लिख दिया, पहले लिखी हुई है दूसरी को भी लिख दिया। उसके बाद हमने क्या किया, अब क्या करते हैं, उसके बाद किसी एक वेरिएबल के कांस्टेंट को बराबर करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर देखा तो मुझे आसान लगा कि भाई पहली इक्वेशन को अगर मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं तो नाइन आ जाएगा, दूसरे वाले में भी एक्स के साथ नाइन ही है, ठीक। तो कर दिया, देखो ये आ गया, तो ये आ गया। उसके बाद सब्ट्रैक्ट कर दिया इक्वेशन फोर को थर्ड में से, तो एक्स वाला कट, जिसके कांस्टेंट बराबर थे वो कट गए, और उसके बाद हमारा बच गया minus twelve plus two y, आ गया माइनस थर्टीन वाई <clears throat> और आ गया माइनस फाइव, बारह माइनस सात, माइनस बारह प्लस सात माइनस पाँच, तो ये आ गया हमारा माइनस फाइव बाई थर्टीन। अच्छा, उसके बाद जो वाई के वैल्यू आ गई वो इक्वेशन नंबर सेकंड या किसी में भी डाल सकते हैं, तो मर्जी है, फर्स्ट में डाल दो, सेकंड में डाल दो, थर्ड में डाल दो, फोर्थ में डाल दो। सेकंड में डाल दिया मैंने, तो डाल दिया, तो सॉल्व किया तो हमारा आ गया, ये तो सिंपल सॉल्यूशन है, वाई की वैल्यू डाल दी और ये आ गया एटी वन बाई थर्टीन यानी कि नाइन बाई थर्टीन, ठीक। अच्छा, तो ये हमने एलिमिनेशन मेथड से एक किया। अब हम क्या करते हैं, एक और क्वेश्चन करते हैं जो क्वेश्चन नंबर थ्री है और थ्री का फोर्थ पार्ट है। क्या कह रहा है देखो, Meena went to a bank to withdraw rupee two thousand. Meena कहाँ गई, बैंक गई और दो हजार उसने बैंक से निकाले। She asked to the cashier to give her rupee fifty and hundred notes only. तो उसको पचास और सौ के नोट्स उसने बोले कि भाई मुझे यही नोट्स चाहिए, ठीक है जी ले लो। तो मीना गॉट, ये थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक है, इसको चेंज कर लेंगे हम। तो ये क्या है, मीना, यहाँ से उसको ठीक कर लेते हैं। देखो मीना गॉट, हाँ ठीक है, मीना गेट्स लिखो, गेट्स, हाँ। मीना को क्या मिला, ट्वेंटी फाइव नोट्स मिले इन ऑल, ठीक है, इन ऑल। तो find high how many notes of fifty and hundred rupees she received. तो बताना है हमें कि सौ और पचास के उसे कितने कितने नोट मिले। तो सबसे पहले तो देखो उसको पचास और सौ के नोट मिले, तो निकालना क्या है, पचास और सौ के नोटों का नंबर। तो मान लिया पचास नोट हो गए, लेट जो निकालना होता है इसको एक्स वाई मान लेते हैं, लिख देंगे let number of rupee fifty notes equals to x. फिर ऐसे ही number of rupee hundred notes equals to y. ठीक, अब देखो क्या हुआ उसके पास, कितने नोट मिले उसे, कितने, फिफ्टी एंड हंड्रेड नोट्स उसको दिया। टोटल पैसे कितने आ गए, तो एक नोट थे पचास, एक एक नोट, पचास का नोट कितना लिया? एक्स, ठीक है। तो पचास के नोट की वैल्यू क्या हो गई? पचास गुना एक्स, नहीं, एक नोट पचास रुपए का, तो एक्स नोट कितने हो गए, कितने रुपए हो गए फिर? पचास इंटू एक्स। ऐसे ही हंड्रेड के उसको वाई नोट्स मिले तो ए हंड्रेड गुना वाई, यानी कि पचास एक्स हो गया वो उसके पास रुपए जो पचास के नोट वाले थे, और हंड्रेड वाई हो गया वो पैसे जो सौ के नोट वाले थे। दोनों को ऐड करेंगे तो उसको कितने मिले या उसको कितने लेने थे, टू थाउजेंड, तो टू थाउजेंड आ गया। इसको एक काम कर सकते हैं हम, जब ऐसी चीज देखो इसमें, या इसको चलो छोड़ दो यहीं पर, कोई बात नहीं। अच्छा, उसके बाद क्या करेंगे अब देखो, दूसरी इक्वेशन बनाएंगे। टोटल उसको ट्वेंटी फाइव नोट्स मिले, यानी कि x plus वाई उसको आ गया ट्वेंटी फाइव, यानी इसको इक्वेशन नंबर एक, इसको इक्वेशन नंबर दो, दो इक्वेशन हमारे पास बन गई। समझ में आ गया। अब इसको सॉल्व करेंगे, और सॉल्व करने का तरीका क्या, किसी एक वेरिएबल के कांस्टेंट को बराबर कर दो, तो x को कर दो या y को कर दो। मान लो यहां पर मैं y को कर देता हूं, तो y को बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, यहां पर y को बराबर करने के लिए मुझे दूसरी वाली जो इक्वेशन है उसको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, किससे करना पड़ेगा मल्टीप्लाई दूसरी वाली को, या x को चलो बराबर कर दो, तो x में कितना है पहले वाले में, उसी को भी कर सकते हैं पचास, दूसरे वाले में क्या है वन, तो दूसरे वाले को पचास से मल्टीप्लाई कर दो तो उसका भी पचास एक्स हो जाएगा और उसका भी पचास एक्स हो जाएगा। या अगर y वाले को इक्वल करना है तो दूसरे वाले को सौ से सिंपल गुणा कर दो, तो ऊपर वाले, ऊपर में भी सौ वाई, नीचे वाले में भी सौ वाई हो जाएगा। तो एक्स वाले को चलो बराबर कर लेते हैं। तो क्या करेंगे, multiply equation second by fifty, ठीक। तो यहां पर भी देखो हमें एक ही इक्वेशन को मल्टीप्लाई करने की जरूरत पड़ी, लेकिन मैंने क्या बताया, हो सकता है कि कहीं-कहीं दोनों को भी मल्टीप्लाई करना पड़ जाए। तो हम देखेंगे कि पहले को कितने से करें दूसरे को कितने से करें, कि दोनों के एक वेरिएबल के कांस्टेंट बराबर कर दो। समझ में आ गया? हाँ, तो अब क्या करेंगे इसको हम, तो पहली इक्वेशन थी हमारी fifty x plus hundred y equals to two thousand, और दूसरे को हमने किससे मल्टीप्लाई कर दिया, फिफ्टी से, तो क्या हो गया फिर ये fifty x plus fifty y equals to twenty five into fifty, तो कितना आ गया ट्वेंटी फाइव इंटू फिफ्टी, बारह सौ पचास, बारह सौ पचास है ना, ये बारह सौ पचास आ गया। अच्छा, इसमें एक और चीज देखो, अभी मैंने, अभी मैंने बताया था कि इक्वेशन को हम इस फॉर्म में लिखते हैं, इस फॉर्म में लिखते हैं। अगर इस फॉर्म में नहीं लिखना तो हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, A x plus B y equals to c, इस तरह से भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। तो यहाँ पर A x plus B y को इस तरीके से लिख लिया गया, ये जैसे लिखा हुआ था मैंने वैसे वैसी इक्वेशन बना के वैसे ही छोड़ दिया।
इसको हम ये भी कर सकते थे, इसको इधर ले जाते तो माइनस टू टू थाउजेंड जाता, इसको इधर ले जाते तो माइनस ट्वेंटी फाइव हो जाता, तो भी वही चीज़ आती, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। तो या तो ऐसे ही लिख दो, एक्स वालों को एक साइड, कांस्टेंट को एक साइड, ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ कर दिया, ठीक। तो ये आ गया हमारा। अब क्या करेंगे, लिखेंगे सब्ट्रैक्टिंग, जैसे इसको मान लो थर्ड, ये हो गया फोर्थ, तो क्या लिखेंगे, सब्ट्रैक्टिंग फोर फ्रॉम थर्ड। तो क्या हो गया, fifty x plus hundred y है ना, मैं माइनस किया क्या, fifty x plus fifty y equals to, इधर क्या माइनस हुआ, टू थाउजेंड माइनस बारह सौ पचास, कितना आ गया अब ये देखो, fifty x plus hundred y minus fifty x minus fifty y equals to सात सौ पचास। तो x ने x को मारा, सौ में से पचास गया तो पचास बचा, और यहाँ बचा सात सौ पचास, ठीक। तो y आ गया सात सौ पचास अपॉन पचास, जीरो ने जीरो को मारा, पाँच एक फाइव पंजा फाइव, और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो y की वैल्यू आ गई फिफ्टीन, यानी कि सौ के उसको पंद्रह नोट मिले, यानी कि कैशियर ने उसको हंड्रेड के फिफ्टीन नोट्स दिए, फिफ्टी के कितने दिए, तो y की वैल्यू किसी भी इक्वेशन में डाल दो। तो जैसे मान लो मैं दूसरे वाले में डाल देता हूँ, कैलकुलेशन थोड़ा आसान होगा क्योंकि ये छोटी इक्वेशन है। तो दूसरी इक्वेशन क्या थी, x plus y equals to fifteen, तो क्या लिखते हैं इससे पहले, putting value of y in equation second. तो ये आ गया, अच्छा ये ट्वेंटी फाइव था ना, सॉरी सॉरी हाँ ट्वेंटी फाइव, तो x plus fifteen equals to twenty five, तो x आ गया हमारा टेन, यानी कि रूपी हंड्रेड के कितने नोट, पंद्रह, रूपी फिफ्टी के कितने नोट, दस। तो कैशियर ने इसको इस तरीके से नोट्स दिए। तो क्या करते हैं हम, जब वर्ड प्रॉब्लम दिया होता है तो सबसे पहले हम बनाते हैं इक्वेशन। तो जैसे कि मैंने यहाँ बना दी इक्वेशन, समझ में आ गया। उसके बाद इक्वेशन को वैसे ही सॉल्व किया जैसे कि इससे पहले वाले क्वेश्चन में सॉल्व किए थे। कैसे? कि किसी एक वेरिएबल के कांस्टेंट को बराबर कर दो और उसको एलिमिनेट कर दो। एलिमिनेट का मतलब वहां से उसको विलोप कर दो, मतलब गायब कर दो। सब में एक्स गायब हो गया ना, माइनस करके देखो, पहले वाले में भी एक्स को मैंने गायब कर दिया था, यहाँ भी मैंने वाई एक्स को गायब कर दिया, वाई बच गया, वाई की वैल्यू आ गई, फिर जो बच गया उसकी वैल्यू आ गई। और जो वैल्यू आ गई, फिर पहली वाली इक्वेशन या दूसरी वाली इक्वेशन में उसकी वैल्यू डाल करके हम क्या कर सकते हैं, दूसरे वाली की भी वैल्यू निकाल सकते हैं और इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये जो आज हमने मेथड सीखा, जिसको कहते हैं एलिमिनेशन मेथड, यानी कि विलोपन विधि, समझ में आ गया। अगले क्लास में यानी कि अगले लेक्चर में, अगले वीडियो में मैं आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से लीनियर इक्वेशंस को यानी कि रेखीय समीकरण को सॉल्व करना सिखाऊंगा, यानी कि हम लोग सीखेंगे। तब तक के लिए बाय।